900 साल बाद उल्लू पर सवार है मा लक्षमी कुम्बर राशियों को देगी करोड़ पती बनने का वरदान जाए हो माता लक्षमी जी की दोस्तों पूरे 900 साल बाद उल्लू पर सवार है मा लक्षमी और इसी के चलते मा लक्षमी खुद कुम्बर राशी को करोड़पती बनने का वरदान दे रही है अगर आप अच्छी तरह से महनत करेंगे और अपने लक्ष को पाने के लिए योजना बना कर काम करेंगे तो आप जल्द ही करोड़पती बन सकते हैं दोस्तो अगर आपके उपर मा लक्षमी जी की कुरुपा सदा बनी रहना चाते हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक करें और कमेंड में जैं मा लक्षमी जी लिखना ना भूले तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं किस तरह बन सकते हैं आप करोड़पती अपने आकरशन और संचलन के तरिकों के कारण आप धीरे-धीरे सफल तकी और बढ़ रहे हैं आचानक आई घरेलो मुसीबतों के कारण आप कुछ समय तक ब्रहमित हो सकते हैं तिन्तु आप अपनी मंजिल पाही लेंगे, कुछ अप्रत्यशित करियर और नोकरी के मौके भी मिल सकते हैं, अपने कौशल को लेकर पूरी तरह से इमानदार और आशावादी बने रहें, अपने लक्ष को निर्दारित करें और उन और रोदों पर भी नजर रखें जो आप के कारे में बादा डाल सकती है, पुराने व्यावसाइक सहयोगियों से जुड़े और नए नेटवर्क वर सहबागियों से सहयोग प्राप्त करें, खुद पर विश्वास रखें यही आज का मंत्र है, आपकी प्रबंद की एक श्यमता की प्रसद्दी के कारण आपको नए आफर मिलेंगे, अपने कारे और कौशल का मुल्यांकन करने के बाद आप सफलता की सीडिया चड़ सकते हैं, याद रखे अपने सपनों का अनुसरन करने से सफलता अवश्य प्राप्त होती है, आप अपने कारे को पूरा करने में पूरी जान लगा देंगे, शमताओं और उन्हों का अच्छे से उप्योग करने के लिए यह समय बहतरिन है, अपने विकास के लिए नए कार्य और नए आउसरों को खोजे, सकारत्मक सोचे और आशावदी बने, यही आज का मंत्र है, याद रखे जिसका ग्यान पूर्ण है, सफलता उसका साथ देती है, दोस्तों अब बात करते हैं कुम्बर राशी की लव लाइफ के बारे में, आप अपने बड़े भाई या भहन के साथ समय बिताएंगे, रोमैंटिक संबंदों को लेकर चिंतित हो सकते हैं, लेकिन याद रखी कि मोहबत में रोमांच बनाए रखने के लिए कोशिश एक तरफा नहीं दोनों तरफ होनी चाहिए, कोई शुबच चिंतक आपका मारगदर्शन कर सकता हैं, आप सोचेंगे कि आप अपने जानों से क्या चाहते हैं, लेकिन इसका भी विशलेशन करे कि आपके पास उन्हें देने के लिए क्या है, आपके व्यक्तित्व से कोई आपकी तरफ हो जाएगा, किन्तों आपकी भावनाएं उन्हें आपके बारे में सोचने के लिए मजबूर कर देगी, एक साधरन चेट दिल में जगह बनाने में मदद कर सकती हैं, रोमास में आई समझाएं आपके रिष्टे में दूरियां ला सकती हैं, गलत फहिमिया होना बहुती सामा बस उन्हें जल्द ही दूर कर ले, आप जानते हैं कि आपके महबूब को आपकी फिक्र हैं और वो हर तरह से आपकी मदद करना चाता है, दोस्तों या भाई बहन की कमपनी आपको राहत पहुंचाएंगी, आप अपने रोमेंटिक संबन में कुछ बदलाओं को महसुस करें व्यापार के सिलसिले में केगे प्रयास आपके लिए फैदे मन साबित होने वाले हैं, नोकरी के क्शेतर में परस्तितियां आपके पक्ष में रही की, प्रेम जीवन के लिए समय उत्तम रहने वाला हैं, पारिवारिक माहूल आपको खुशी प्रदाण करेगा, माता-पिता का अशिर्वाद और सहयोग मिल सकता है व्यापार में आपको बेहद अच्छे नतीचे मिल सकते हैं आपकी आमदनी बड़ेगी पारिवारी जीवन की समस्याओं का अंतो हो सकता है हन्वान जी की कृपा से आपका कोई महतोपुर्णा कार्य पूरा होगा जिससे आपका मन प्र रहे हैं पारिवारी जीवन की समस्याओं का समाधान हो सकता है प्रेम जीवन में आपको अच्छे नतीचे मिलेंगे घर परिवार के लोग एक दूसरी का पूरा सहयोग देंगे आप हर परस्तिती में समझदारी से काम लेंगे कारिस्तल में बड़े अधिकारी आपकी मंजी की कृपा से दामपत्य जीवन खुश्यों से भरपुर रहेगा आपके द्वारा लिया गया निर्नाय सफल रहने वाला हैं बिजनेस में भारी लाब भी मिलने के अवसर बन रहे हैं दोस्तो अब बात करते हैं कुमबर राशी की निगेटिव बातों के बारे में इस र आशीवाले लोगों को किसी भी लंबी दूरी की यात्रा पर जाने से बचना होगा घर परिवार के किसी सदस्य से कोई समस्य उत्पन हो सकती है धर्म कर्म के कामों में आपकी रूची बढ़ेगी काम के सिलसिले में आपको अधिक मेहनत करनी पड़ेगी जो आगे चल कर फा काफी परेशान रहेंगे, आमदनी में गिरावट आ सकती है, आपको अपनी फिजुल खर्ची पर नियंतर रखने की जरूरत है, स्वास्त की लिहाद से समय कमजोर रहने वाला है, दामपत जीवन में समस्य उत्पन होने की संभवना बन रही है, इस राशी वाले लोगों को अ अपनी योजनाओं पर ध्यान केंद्रित करने के अवशक्ता है, अन्यता आपकी कोई योजना रुख सकती है, कोई भी बड़ा निरना लेने से पहले सोच विचार करनी के अवशक्ता है, अन्यता आपको नुकसान का सामना करना पड़ेगा, आपको अपने कामकाज में परवाई ना करे सामाजिक शेतर में मान सम्मान की प्राप्ति होगी आप कुछ नए लोगों से जुड़ सकते हैं तो दोस्तो अब बात करते हैं कुछ वास्तु शास्तर के बारे में जिहां दोस्तो इन कारणों से घर में नहीं होती बरकत मा लक्षमी भी छोड़ देती है दोस्तो मनुष्य घर में सुक समरुदी बनाए रखने के लिए अपनी तरप से हर संभव कोशिश करता हैं दिन रात मेहनत करके अपने घर परिवार को खुश रखने की कोशिश में लगा रहता है परंतु ना चाते हुए भी किसी ना किसी प्रकार की परेशानी उत्पन हो जाती है जिसके कारण मनुष्य अक्सर चिंतित रहता है परंतु जो भी घर परिवार में दिक्कत उत्पन होती है इसके पीछे हमारे घर का वास्तु दोश भी हो सकता है वास्तु शास्तर में घर की सुक समरुदी के लिए कई प्रकार के नियम बनाए गए हैं जिनका अगर व्यक्ति पालंग करता है तो घर के सबी सदस्य हमेशा सकारत्म उर्जा से भरपुर रहेंगे और घर के नकारत्म उर्जा समापत होगी वास्तु दोशों के कारण घर के लोगों का मन दुख्ची रहता हैं किसी ना किसी प्रकार की परेशानी आती रहती हैं इतना ही नहीं बलकि धन हानी का सामना भी करना पड़ता है। आज हम आपको वास्तु दोश्य दूर करने के कुछ तरीके बताने वाले हैं जिससे आपके घर परिवार की खुश्यां बरकरार रहेगी। तो चले जानते हैं आर्थीक परिशानियों का मुख्य कारण वास्तु श्यास्तर में नल से लगातार टपकने वाला पानी माना जाता है। अगर आपके घर में कोई ऐसा नल हैं जिससे लगातार पानी टपकता रहता हैं तो इसकी वज़े से धन हानी का सामना करना पड़ता है। इकटा किया गया पैसा इधर उदर के कामों में वेर्त ही खर्च हो जाता है। आप अपने घर के इशान्य कोने यानि की उत्तर पूर्व कोने में किसी भी प्रकार का कच्रा या फिर डश्ट बीन ना रखे। क्योंकि वास्तुषास्तर के अनुसार हमारे घर का यह भाग बहुती शुद्ध और सकारत्मग माना गया है। वास्तु शास्तर के अनुसार यदि आपके घर की ठलान उत्तर पूर्व की दिशा में उंचा है तो इसकी वज़े से धन आगमन में बहुत से बादाएं उत्पन होती हैं वास्तु शास्तर के अनुसार अगर पती-पत्नी के कमरे में आईना है तो इसकी वज़े से अक्सर वाद विवाद बना रहता है पती-पत्नी के बीच संबंद भी खराब हो जाते हैं अगर आप अपने घर में महमानों का कमरा बना रहे हैं तो दक्षिन पूर्व दिशा की तरफ ना बनाएं क्योंकि इसकी वज़े से धन प्राप्ती में बादाएं उत्पन होती हैं दक्षिन पूर्व दिशा धन अगमन की दिशा मानी गई हैं वास्तो शास्तर के अनुसार कभी भी घर की चट पर या फिर सीडियों के नीचे कबाड इकटा नहीं रखना चाहिए क्योंकि इसके कारण धन हनी का सामना करना पड़ता है इसके अलावा घर परिवार के लोगों की सेहत भी खराब रहती है यदि किसी व्यक्ति के घर में सवचल दक्षिन पच्चिन दिशा में है तो इसकी वज़े से घर में धन नहीं रुकता है वास्तु शास्तर के अनुसार आप अपने घर में अलमारी हमेशा दक्षिन दिशा की दिवार से सटाक कर रखे और अलमारी का मुह उत्तर दिशा की तरफ होना चाहिए आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि दक्षिन दिशा की तरफ तिजोरी या अलमारी का मुँँ ना रखे क्योंकि इसकी वज़े से धन हनी होती है वास्तु श्यास्तर में इस बात का उल्लेक मिलता है कि घर के उत्तर पुरों में धलान होना चाहिए और इसी दिशा में पानी का निकास रहे उत्तर पच्चिम का भाग हमेशा उन्चा रहे तो दोस्तों इस तरह से पूरे 900 साल बाद उल्लू पर सवार है मालक्ष्मी और इसी के चलते कुमबर राशियों को देगी करणपती बनने का वरदान जी हाँ दोस्तों आज की सुड़े में बस इतना है वीडियो अगर अच्छा लगें तो एक लाइक जरूर करेगा और आपके मन में कुछ सवाल या परिशानी हो तो हमें कमेंट करके जरूर बताएगा उसका जवाब हम आपको तुरंत देंगे तो दोस्तों मिलते एक नई वीडियो के साथ धन्यवाद